दूसरा पित्त का हिस्सा पित्त का हिस्सा बहुत क्लियर है एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि घी जादा खाएंगे पित्त आपका हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो गर्मी के दिन होते न उस समय घी जादा खाएंगे ताकि पित्त को कंट्रोल करके रखे और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्ध पित्त अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करना है जीवन शैली में बदलाव से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगे दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेगे तो ये तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चलें अब और दूसरी चीज़ों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके आसपास हैं और आपके वात पित्तकफ तीनों को संपे लाने में मदद कर सकती है ये तीनों संभाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीज़ें तो बागवटी जी कहते है रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं, सब वहीं है बागवटी जी ने एक सूत्र लिखा है दुनिया का सबसे बड़ा औशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा औशदी केंद्र, रसोई घर है अब दुर्भागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला वहां मसाला कुछ नहीं है सब औशदी है मसाले का और औशदी का अंतर मालूम है ये मसाला तो शब्द ही भारत का नहीं है पहले तो ये बता दूँ ये अर्बिक शब्द है फार्सी से अर्भी में आया अर्भी से हमारे घुश गया हिंदी में और जगे जगे घुश गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित ते जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राज्ज रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है मुगलों के राज्ज के पहले एक भी जगे किसी भी शास्तर में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशृत में कहीं मसाला नहीं है आउशदी आउशदी जीरा आउशदी धनिया आउशदी ये आउशदी के रूप में हैं तो इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं रसोई घर की आउशदियों की ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने जो हमारी दादी हैं नानी हैं उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए धनिया चाहिए हींग चाहिए मात्रा कितनी कितनी चाहिए वो तो सब बड़े वैज्यानिक और चिकितसक लोग रहे होंगे. क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद, पित, कफ की इस्थती सम और असम होती रहती है. आप जानते हैं सुबह जो है वाद जाधा होता है, सुबह सुबह. दुपहर को पित जादा होता है, शाम को कफ जादा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो बाद पित कफ उपर नीचे होता रहता है तो सबजियों में उसी के हिसाब से औशदिया डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक दिन मैंने दादी से पूछा कि यही सबजी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाईन थी, शाम को खाई तो नहीं, क्यों? तो उसने उत्तर तो नहीं दिया, तो उसने का मेरी माने ऐसा सिखाया बस बात खतम हो गई अब उस समय मैं भी मान लिया कि ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकित्सा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाइन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाइन है और दुपहर को पित बढ़कता है आप जानते हैं और वो स्वावा विक्या क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़क नहीं चाहिए तो उस समय अजवाइन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाइन की जरूरत होती है पित्त को सम पे लाने के लिए तो भारत में ज़्यादातर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाइन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठ्ठा उसमें भी अजवाईन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीजें है ज़्यादा तर अजवाईन ग्रस्त होती है या अजवाईन से बनती है क्योंकि पित्ट को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे है वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे है हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम GDP का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से GDP निकलता है इस देश का तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि GDP में आप विचित्र विचित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो GDP का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ीं ड़केतियां बढ़ीं तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो GDP बढ़ेगा और प्रधान मंतरी छाती ठोक के कहँगा मेरे जमाने में GDP 10% से ऊपर बढ़ गया पुलिस का खर्च बढ़ गया मने चोरियां बढ़ गई, डकैतियां बढ़ गई अत्याचार बढ़ गई, अनाचार बढ़ गई तो GDP बढ़ गया, तो क्या बड़ी बात है तो हमारे जो GDP के कैलकुलेशन है बड़े विचित रहें, इसमें चोरी हो, डकैती हो मने लूट मारी हो, तो GDP बढ़ेगा लेकिन माताएं बहने घर में जो करती रहती है वो GDP में है ही नहीं कैलकुलेशन ही नहीं है उसका भारा सरकार कोई कैलकुलेशन नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं? तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि कैलकुलेशन नहीं है, किसी माने दाल की बढ़ी बना दी, पाँच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना, आपका मन क्या कहता है, बुद्धी क्या कहती है, बढ़ा के बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी किसी ने पापड बना दिये किसी ने कुछ बना दिया किसी ने गोंद के लड़ू बना दिये किसी ने मावे का कुछ बना दिया तो GDP तो बड़ी रहा है लेकिन हम calculate नहीं कर रहें उसको क्योंकि अंग्रेजों के यहां महिलाओं का किया हुआ काम महत्त का नहीं माना जाता अंग्रेजों के यह जो अंग्रेज जात है न दुनिया में यह महिलाओं के किये हुए काम को काम ही नहीं मानते आपको मालूम है 2000 साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा और आज भी है यह कई देशों वह मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है क्यों वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते हां यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है प्लैटो वो कहता है कि इस्त्रियों में आत्मा ही नहीं होती आत्मा सिर्फ पुरुषों में होती है तो इस्त्री जो करे वो बेकार है पुरुष जो करे व हो गए सोचना विचारना बंद हो गया तो हमने भी वह माल लिया मैं अभी इसको बदलना चाहता हूं और मैं यह समझना चाहता हूं और समझाना दे रही है धनिया खाओ जीरा खाओ और यह अजवाइन खाओ आपके पेट कि गैस खतम हो जाएगी और यह साड़े 3000 साल से वैसे का वैसा ही है अजवाइन खाओ तो गैस खतम होती ही है कभी भी आप करके देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में एसिरिटी की तकलीफ हो आज से शुरू कर दो आप खाना खाया तो उसमें ध्यान रखो अजवाइन ज्यादा रहे दाल में सबजी में वगरा वगरा और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो खाना खतम करते ही थोड़ी अजवाइन खालो अजवाइन ज्यादा तकलीफ ना करदे उसका बैलेंस है काले नमक के साथ तो थोड़ा अजवाइन और काला नमक मिला के हर खाने के बाद खाके देख लो तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो तो आप जो कहो मैं हारने को तैयार ये गारंटी मैं नहीं दे रहा हूँ ये गा स्रीचीज है, वो है अजवाइन